नमस्कार दोस्तों, Waveguide लेक्चर सीरीज़ में आप सबका बहुत स्वागत है। इस वीडियो में हम Rectangular Waveguide की Cut of Frequency क्या होती है और उसका एक्सप्रेशन डिराइव करना चाहते हैं। यहाँ पे मैंने ये Rectangular Waveguide ली है। एक्स एक्सिस के अलोंग इस Waveguide का डायमेंशन ए है, वाई एक्सिस के अलोंग इसका डायमेंशन बी है और Waveguide की जो लेंथ है वो अलोंग दी जेड एक्सिस होती है। अगर इस Waveguide को मैं साइड व्यू से कंसिडर करूँ तो मुझे कैसा दिखाएगा? ये मान लीजिए आपकी Waveguide है। इस Waveguide को अगर आप सामने से देखते हो तो कुछ आपको इस टाइप का स्ट्रक्चर याद होगा, इस टाइप का स्ट्रक्चर आपको दिखाई देगा। ऐसा ही स्ट्रक्चर आपको यहाँ दिखाई देता है। इसकी जो लेंथ है वो अलोंग दी जेड एक्सिस है। अब इस Waveguide के अंदर अगर कोई भी सिग्नल किसी भी आर्बिट्रेरी डायरेक्शंस में एंट्री लेता है तो उस आर्बिट्रेरी डायरेक्शंस की जो फ्रीक्वेंसी है या जो ईएम सिग्नल है उसका फेज कांस्टेंट बीटा से रिप्रेजेंट किया गया है। अब ये मान लीजिए कोई आर्बिट्रेरी डायरेक्शंस थी जिसका फेज कांस्टेंट बीटा से रिप्रेजेंट हुआ है। इस बीटा का अगर मैं जेड एक्सिस के अलोंग प्रोजेक्शन लूँ तो मुझे बीटा बार दिखाई देता है। तो जो बीटा बार है ये भी आपका उस ईएम वेव का फेज कांस्टेंट है but in the direction of Z axis. तो बीटा बार जहाँ लिखा होगा उसका मतलब है phase constant along the guided और जेड एक्सिस। अब इसका अगर प्रोजेक्शन आप वर्टिकली वाई एक्सिस के अलोंग लोगे तो आपको फेज कांस्टेंट मिलेगा that is H. तो एच आपका उस ईएम वेव जो आर्बिट्रेरी डायरेक्शन से Waveguide के अंदर ट्रेवल करना चाहती है अलोंग दी वाई एक्सिस उसका जो फेज कांस्टेंट होगा वो एच कहलाएगा, राइट। तो यहाँ पे आप देखो ये आपका एच है, ये आपका बीटा बार है और अगर मैं इसका रिजल्ट लेना चाहूँ तो यहाँ पे एक हाइपोटेन्यूज ड्रॉ कर सकता हूँ। तो सिमिलरली मैंने ये जो सीन है यहाँ पे ड्रॉ किया है, ये आपका एच है, ये आपका बीटा बार है और ये आपका बीटा है। यहाँ से अगर मैं, अ, जो फार्मूला अप्लाई करूँगा तो जो हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर है that is equal to base का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर हाइट्स का square. This is beta square equal to beta dash square plus H square. यहाँ से मैं बीटा बार में इंटरेस्टेड हूँ, क्यों? क्योंकि जो मेरा ईएम वेव के सिग्नल हैं वो अलोंग दी जेड एक्सिस ही ट्रेवल करते हैं, ये आपको मैं बता चुका हूँ। तो इसका मतलब beta dash along the Z axis he phase constant है, तो उसी को फाइंड आउट करना है। बीटा डैश निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, beta dash square is equal to beta square minus H square. अब square roots on both sides लेंगे तो beta bar is equal to what, under the root beta square minus h square. अब हमें पता है किसी भी ई एम वेव्स का जो फेज कांस्टेंट है वो क्या होता है, omega into under the root mu into E. Mu क्या है, Waveguide के अंदर जो मीडियम है उसकी परमिएबिलिटी। एप्सिलॉन क्या है, Waveguide के अंदर जो भी मीडियम है उसकी परमिटिविटी। बीटा स्क्वायर क्या होगा, omega square into mu into epsilon. ठीक है, अब हम बात करते हैं एच की। एच क्या है, कुछ वीडियो पहले मैंने ये एक्सप्रेशन आपके सामने डिराइव किया था, H square always equal to A square plus B square. याद रखें बीटा और बी दोनों अलग हैं। Solution of E M waves in T M and T E modes हमने दिखाया था, तो वहाँ पे ए और बी को कांस्टेंट मानना था, तो वहाँ से ये रिलेशन हमें मिलता है। अब जो ए है, ए का एक्सप्रेशन हमने डिराइव किया था एम पाई अपॉन ए, ये स्मॉल ए है, ये वाली डायमेंशन, और बी था N pi upon B, B है आपकी ये वाली डायरेक्शन। एम और एन आपके इंटीजर वैल्यूज हैं, यानी आपके मोड्स डिफाइंड करते हैं। तो एच स्क्वायर क्या होगा, ए और बी की ये वैल्यू इस एक्सप्रेशन में पुट कर दीजिए, m pi upon A square plus N pi upon B whole square. अब मुझे एच चाहिए तो क्या करूंगा, taking square roots on both sides, तो ये पूरी की टर्म आपकी अंडर दी रूट में आ जाएगी। तो यहाँ तक करने के बाद हम देखते हैं कि जो हमारा ये जो एक्सप्रेशन है इसमें इसको पुट कर लेंगे। ठीक है, तो हम क्या बोलेंगे इसको, put beta square h square in equation one. तो इक्वेशन वन आपकी ये मान लिया आपने, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, beta bar is equal to under the root, right, beta square क्या था आपका, that is omega square mu into E minus h square क्या है आपका, ये वैल्यू। आप चाहें तो यहाँ पे h square as it is भी लिख सकते हैं। ठीक है, अब देखो कुछ वीडियो पहले मैंने आपको बताया था कि जो Waveguide है, Waveguide के अंदर से सिग्नल तभी ट्रेवल कर सकता है जब आपका बीटा बार एक रियल वैल्यू हो। तो इसका मतलब क्या होगा, अगर सिग्नल ट्रेवल कराने हैं तो beta bar has to be what, real value. अगर ये वैल्यू रियल होगी तो इसका मतलब क्या होगा, अंडर दी रूट वाली टर्म्स रियल होगी, रियल वैल्यूज का रूट ही रियल होता है। इसका मतलब यहाँ से कंडीशन आई कि जो ओमेगा स्क्वायर म्यू ई है that must be greater than what, h square. ये टर्म बड़ी है, ये टर्म छोटी है, तो ऑब्वियसली एक रियल नंबर होगा। तो यहाँ से जो आपका ओमेगा स्क्वायर है वो क्या होगा, that must be greater than what, H square upon mu into E. Taking square roots on both side लेंगे तब भी relation as it is maintain होगा। तो जो ओमेगा है, omega is greater than what, this is H upon under the root what, mu into epsilon, right. ये आ गया। अब हम इसको आगे बढ़ाते हैं, राइट। एच की जो वैल्यू हमने यहाँ पे निकाली है वो वैल्यू आप यहाँ पे पुट कर सकते हैं, तो जो ओमेगा है वो आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो ओमेगा क्या वैल्यू मिली, omega is greater than one upon mu E under the root, यही वैल्यू है। So this is one upon mu E under the root. ऊपर एच है, एच की वैल्यू को एज इट इज पुट कर दीजिए, ये वैल्यू आपकी एच की आ चुकी है। So this is term multiply with what, m pi by a square plus n pi by b square, और पूरी टर्म अंडर दी रूट है, राइट। तो इसका मतलब बीटा डैश तभी रियल हो सकता है जब आपका ओमेगा इस पूरे एक्सप्रेशन से बड़ा हो। इसका मतलब क्या हुआ, अगर एफ निकालना चाहते हो तो क्या होगा, ओमेगा क्या होता है, टू पाई इंटू एफ, तो टू पाई को डिवीजन में ले जाइए। So this F must be equal to one upon two pi under the root mu into E, ठीक है। और ये सारी टर्म इसके साथ मल्टीप्लाई कर दीजिए। This is m pi upon a square n pi upon b square, right. ये आ गया। तो यहाँ पे जो राइट साइड है ये आपकी एक स्टैंडर्ड टर्म आ गई, यानी आपकी ये जो आपकी टर्म है इसे कहते हैं cut of frequency F C. तो एफ सी का एक्सप्रेशन क्या बना, this is equal to one upon two pi under the root mu into epsilon multiply with h, that is m pi upon a square plus n pi upon b का स्क्वायर। तो ये एक्सप्रेशन हमने यहाँ पे सक्सेसफुली डिराइव कर लिया है, ठीक है। और ये एक्सप्रेशन कब आया है, ये cut of frequency तब आई है जब हमने माना कि बीटा डैश हमारा हर हाल में रियल वैल्यू होना चाहिए। अगर बच्चों बीटा डैश रियल होगा तभी किसी Waveguide के अंदर से वो सिग्नल पास हो सकता है। तो यहाँ पे ना तीन केस बनेंगे जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। केस वन, बीटा डैश अगर आपका रियल है राइट। तो इसका मतलब क्या होगा, जो भी फ्रीक्वेंसी है वो इस cut of frequency से बड़ी होनी चाहिए। तो इसका मतलब है कि जो भी हमारी फ्रीक्वेंसी इस Waveguide के साथ जो भी सोर्स कनेक्ट है उस सोर्स की फ्रीक्वेंसी इस Waveguide की cut of frequency से बड़ी होनी चाहिए। तो F must be equal to, must be greater than F C. अगर ऐसा है तो इसका मतलब क्या होगा, इस फ्रीक्वेंसी के जो भी सिग्नल Waveguide के अंदर जाएँगे वहाँ पे क्या होगा, प्रोपेगेशन, यानी वो सिग्नल आपके जरूर ट्रेवल करेंगे, तो वहाँ पे डेफिनेटली प्रोपेगेशन होगा। दूसरा, दूसरा केस क्या है कि जो आपका बीटा डैश है, अगर बीटा डैश आपका जीरो वैल्यू आ जाए तो जीरो वैल्यू कब होगी बच्चों, जब omega square mu E H square के बराबर हो जाए, ये भी वैल्यू बराबर, ये भी वैल्यू बराबर, दोनों का सब्ट्रैक्शन जीरो हो जाएगा, तब बीटा डैश आपका जीरो आ जाएगा। ऐसा केस होगा तो जो सोर्स इस Waveguide के साथ कनेक्ट है उस सोर्स की फ्रीक्वेंसी, यानी ये जो ग्रेटर देन है अब ये आपका इक्वल टू में कन्वर्ट हो जाएगा, तो इसका मतलब जो आपका फ्रीक्वेंसी है वो must be equal to F C. और अगर ऐसा हुआ तो क्या होगा, प्रोपगेशन बिल्कुल भी नहीं होगा। तो यानी अगर आपके cut of frequency और जो सोर्स फ्रीक्वेंसी है वो बराबर हो जाए तो फिर वो जो सोर्स फ्रीक्वेंसी के सिग्नल हैं वो इस Waveguide के अंदर से ट्रेवल नहीं कर पाएँगे। तो यहाँ पे बच्चों जो प्रोपेगेशन है वो बिल्कुल भी नहीं होगा। तीसरा केस, तीसरा केस क्या है, तीसरा केस ये हो सकता है कि जो सोर्स इस Waveguide से कनेक्टेड है वो सोर्स की फ्रीक्वेंसी इस Waveguide की स्टैंडर्ड cut of frequency से कम हो, और वो कम कब हो सकती है, जब आपका बीटा डैश एक इमेजिनरी नंबर हो। इमेजिनरी ही होगा ना, ओमेगा स्क्वायर म्यू ई अगर एच स्क्वायर से छोटा हो जाए तो ओवरऑल रिजल्ट नेगेटिव आएगा, और नेगेटिव वैल्यूज का अंडर the root क्या होगा, एक इमेजिनरी नंबर होगा। तो यानी बीटा डैश आपका एक इमेजिनरी नंबर आ गया। और ये कब हो सकता है, जब आपकी सोर्स की फ्रीक्वेंसी किसी भी एक Rectangular Waveguide के स्टैंडर्ड cut of frequency से कम हो, और इस केस में भी क्या होगा, बिल्कुल भी प्रोपेगेशन नहीं होगा। प्रोपगेशन क्या होगा, बिल्कुल नहीं होगा। तो यहाँ से हम क्या समझे, किसी भी Waveguide से अगर हम सिग्नल को पास करना चाहते हैं तो उस Waveguide का जो बीटा डैश है वो हर हाल में एक रियल वैल्यू होना चाहिए। अगर वो रियल वैल्यू होगा तो इस तरीके से हर एक Waveguide का cut of frequency हमारे पास आएगा, और अगर source frequency cut off frequency से बड़ी है उसी केस में बीटा डैश रियल होगा और उसी केस में सिर्फ प्रोपगेशन होगा, अदरवाइज आपका प्रोपगेशन Waveguide के अंदर से नहीं होगा। तो काफ़ी हद तक बहुत सारे, अ, एग्जाम्स में ये पूछ लिया जाता है कि जो Waveguide है फिर इसका बिहेवियर कैसा है। Waveguide का बिहेवियर अब बिल्कुल हाई पास फिल्टर की तरह है। हाई पास फिल्टर में भी अगर आपका सिग्नल एक स्टैंडर्ड cut of frequency से ज़्यादा बड़ा है तो वो सिग्नल पास हो जाता है, और अगर वो सिग्नल cut of frequency से छोटा है यानी उसकी फ्रीक्वेंसी cut of frequency से कम है तो फिर वो सिग्नल अटेन्यूएट हो जाता है, वो पास नहीं होता है। इसीलिए हम कई बार इसको एक हाई पास फिल्टर भी कह देते हैं। तो बच्चों इस वीडियो में इतना ही। इससे जो नेक्स्ट वीडियो है उसमें आपको कट ऑफ वेवलेंथ के बारे में इन डिटेल डिस्कस करके बताऊंगा। This is the end of the video. Thank you so much for watching this video.